इंकलाब टीवी प्रेम डेम समाचार में आपका स्वागत है भागलपूर नवगचिया में लोगडाउन के दुरान बढ़ते अपराद को लेकर भागलपूर प्रशेत्र के डी आई जी सुजीत कुमार नवगचिया पहुँचे और हो रही लगातार अपरादी घटनाओं की समीक्षात्मक बैठक किया एसपी कारियाले नवगचिया में पुलिस अधिक्षक निधी रानी सहित जिले के पुलिस अधिकारियों के साथ बैठक किया महीं देर रात जमुनिया पंचायत के उप मुखिया के पुत्र को कुलहाडी से हत्या करने के मामले में हत्या के आरूपी को हत्यार के साथ गिरफतार होने की बात कही गई महीं पुलिस अधिक्षक निधी रात की समिक्षा और पुलिस केंटर के प्रहमन जैसे आप देख रहे हैं मैंने अभी पुलिस केंटर में जो कोबिड-19 को लेकर जो प्रिशा निर्देश मिले हुए हैं उनका अनुपालन हो रहा है हाँ पर सबसफाई की क्या वेवस्ता है बैरक में राने वाले सिभाई उनको कोई दिक्कत तो नहीं है इन सारे चीज़ों को हम लोगोंने अभी देखा है हाँ अपर में लगातार कोबिड-19 में लोगडाउन में लगातार तभी पाचमा हत्या हुगी है नोचिया में सर इसके लिए क्या वेज़ने बनेगी जो जो भी आपक्षित है वो लगातार इन सारी घटनाओं के पीछे क्या कारण रहे हैं और क्या कारवाई है उसकी जस्त अभी मैंन अभी एक बहुत महत्पोर्न अपरादी की किरफदारी भी हुई है काफी प्रयास के बाद उसको पकड़ा गया है कुछ स्पीडी ट्रायल के केसे जो स्पीडी ट्रायल में उनके संबंध में मैंने चर्जा की है तो लगातार टीम जो है वो काम कर रही है और जो भी इसमें अभी गड़ना है हुए है उसमें कारवाई हुए है उसमें कारवाई हुए है पुलिस ने और उसमें बारे लोगों की किरफदारी भी हुई है और उस केस को भी हम लोग स्पीडी ट्रायल में रखेंगे अब इस तरह की घटना है जो है जो आप जिस घटना के बारे में कलका रहे है उस घटना में पुलिस ने बहुत प्वरित कारवाई करते हुए उस वेक्ती को भी गिरफतार किया गया है उसके द्वारा प्रियोग में लाए गया है हतियार को भी गिरफतार किया गया है और उ अबीन फुलिस केंद्र जो नवकषिया काया है, इस भी मैडम और जो सर्जेंट मेजर हैं, सभी लोगों के साथ इसका भ्रहमन किया है, अभी हम लोग इसको कैसे डेवलब किया जाए, इसको लेकर एक बैठक करने वाले हैं, जो बहुत जल्द इसमें फिलिंग का काम जो है, झाले हैं, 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 झाले